नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं Harish Tiwari आप सबका स्वागत करता हूं आपके बहुत ही प्यारे चैनल पे World Affairs के अंदर। साथियों आज हम पे 16 जून और शुरू करते हैं 16 जून के बहुत ही शानदार current affairs को पहले क्वेश्चन के साथ में। आपकी स्क्रीन पर पहला क्वेश्चन दिया गया है कि इनमें से वो कौन सा राज्य है जिन्होंने स्टार्ट किया है medicine from the sky project को, और medicine from the sky project को शुरू करने वाला जो राज्य है भारत का वो है तेलंगाना। यस, तो तेलंगाना के द्वारा देखिए यहाँ पे शुरू की गई है योजना और फ्लिपकार्ट की सहायता से इसको शुरू किया गया है। तो with the help of Flipkart यहाँ पे तेलंगाना गवर्नमेंट ने क्या किया, यहाँ पे ड्रोन फैसिलिटीज के द्वारा यहाँ पे मेडिकल सप्लाईज को शुरू कर दिया है। और यहाँ पे जो परियोजना चल रही है, जो स्कीम आई है ना, उसका नाम है मेडिसिन फ्रॉम the sky. देखिए हम जब बात करते हैं तो यहाँ पे विकाराबाद एरिया हॉस्पिटल है तेलंगाना के अंदर, यहाँ पे देखिए स्टार्टिंग का जो पायलट प्रोजेक्ट है वो चलाया गया है। ये आपसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम के लिए बनता है। देखिए जब बात करते हैं तेलंगाना के बारे में, आप जानते हैं कि भारत का 29वां राज्य था, लेकिन अभी भारत के अंदर 29 राज्य नहीं है मेरे साथियों, 29वां राज्य बना जरूर है तेलंगाना, 2 जून 2014 को बना था। देखिए हम जब बात करते हैं तेलंगाना के बारे में तो तेलंगाना की जो वर्तमान में कैपिटल है वह है हैदराबाद। ये याद कर लीजिएगा, एग्जामिनेशन में बहुत बार पूछा गया है। और हैदराबाद का देखिए जुड़वा शहर है कौन सा, सिकंदराबाद। ये भी आपसे कई बार क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर बात की जाएगी हैदराबाद के बारे में तो हैदराबाद किस नदी किनारे बसा है मेरे साथी, तो आंसर है मूसी नदी किनारे, जो कृष्णा नदी की एक ट्रिब्यूटरी मानी गई है। चीफ मिनिस्टर कौन है पे, के चंद्रशेखर राव है। तमिलिसाई यहाँ पे सौंदरराजन देखिए यहाँ पे गवर्नर है। हम जब बात करने वाले हैं यहाँ पे बाई कैमरल सिस्टम है, बाई कैमरल है जहां पे विधानसभा भी मेरे साथ है, विधान परिषद भी है। विधानमंडल की बात करते हैं तो विधानमंडल में दो चीजें हैं, विधानसभा विधान परिषद है। तो यहाँ पे 119 सीटें हैं विधानसभा के अंदर और 43 सीटें पड़ती है विधान परिषद के अंदर। 17 लोकसभा सीटें हैं, 7 राज्यसभा सीटें हैं। ये बात की जा रही है तेलंगाना के बारे में। एग्जामिनेशन में सिंपल सा क्वेश्चन आपको मैंने सारे के सारे पॉइंट बता दिए हैं। चलिए, यूरोपियन स्पेस एजेंसी यहाँ पे वर्ल्ड का पहला वुडन सैटेलाइट जिसका नाम है वाइजा, ये वुड सेट को लॉन्च करने वाली है किस देश से? तो ये लॉन्च करेगा पे देखिए न्यूजीलैंड से। तो New Zealand is the right answer. Yes मेरे साथ देखिए न्यूजीलैंड, तो न्यूजीलैंड यहाँ पे लॉन्च करने वाला है विश्व का पहला वुडन सैटेलाइट। देखिए हम जब बात करेंगे इसे एंड ऑफ द 2021 यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा, ये बात यहाँ पे की जा रही है। और यूरोपियन यूनियन के द्वारा देखिए यूरोपियन जो स्पेस एजेंसी है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के द्वारा इसे लॉन्च किया जाएगा। ये विश्व का पहला वुडन सैटेलाइट है। देखिए इसमें कहा जा रहा है कि इसमें जो वुडन मटेरियल्स हैं उसको इस प्रकार से रिमोल्ड करेंगे, इस प्रकार से उसमें चेंजेस किए जा रहे हैं ताकि वो स्पेस में होने वाला जितना भी टेम्परेचर चेंजेस हैं, प्रेशर चेंजेस हैं, जितने भी देखिए चेंजेस सडन चेंजेस आते हैं उन सबको झेल सके, उन सब पे यूज कर सके, ताकि देखिए स्पेसक्राफ्ट बनाने में जो महंगे महंगे पैसे खर्च हो जाते हैं, ज्यादा पैसे खर्च होते हैं, महंगे महंगे जो इंस्ट्रूमेंट लगते हैं उसके अंदर, उसमें बहुत सारा पैसा बच सकता है। ये एक तरह का देखिए कहीं ना कहीं हिट ट्रायल मेथड है जो यहाँ पे किया जाएगा।
अब क्वेश्चन बनता है कि किसकी सहायता से भेजेंगे, तो सिंपल सी बात है सर, देखिए सैटेलाइट को किसी न किसी रॉकेट की सहायता से भेजा जाएगा। तो यहाँ पे जो रॉकेट है इसका नाम है इलेक्ट्रॉन। यस, तो इलेक्ट्रॉन रॉकेट है जो यहाँ पे इसको लेके जाने वाला है। और ये कहां से लॉन्च किया जाएगा, देखिए महिया, यहाँ पे देखिए महिया पेनिनसुला है, महिया प्रायद्वीप है। अब क्वेश्चन बनता है सर ये महिया प्रायद्वीप कहां पड़ता है, तो उत्तरी न्यूजीलैंड के अंदर देखिए यहाँ पे छोटा सा प्रायद्वीप पड़ेगा जिसे बोलते हैं माहिया पेनिनसुला। देखिए पेनिनसुला वो इलाका होता है जो तीनों तरफ से पानी से घिरा हो, a land mass which is surrounded by the water from the three side, उसे पेनिनसुला कहा जाता है। तो ये सारे के सारे फैक्ट आपको मैं बता दिया हूं एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया, देखिए अभी हाल ही में किसे री इलेक्ट किया गया है as a COAI, that is cellular operators association of India के यहाँ पे चेयरमैन के रूप में। तो इनका देखिए सही नाम है अजय पुरी। यस, तो अजय पुरी को री इलेक्ट कर दिया गया है। तो cellular operation association of India ने देखिए यहाँ पे हम जब बात करते हैं तो अजय पुरी को दोबारा से बना दिया है चेयरमैन फॉर दी 2021-2022, और प्रमोद कुमार मित्तल देखिए बनेंगे vice chairman for the association. ये सिंपल सी बात यहाँ पे की जा रही है। देखिए हम जो बात करते हैं COAI के बारे में, जैसा आप नाम से समझ पाएंगे कि cellular operators association of India है कि भारत में किसे कितना स्पेक्ट्रम दिया जाएगा, कितनी वेवलेंथ दी जाएगी, इन सबको डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है इसी संस्थान के द्वारा जो भारतीय गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे चलाई जाती है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए इसके डायरेक्टर जनरल कौन है या मेन व्यक्ति कौन है, तो एसपी कोचर है, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर पड़ता है, फाउंडेड होता है उन्नीस सौ पंचानवे के अंदर। ये बात को यहाँ पे समझिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि believe what life and cricket taught me, ये एक आत्मकथा है जो भी बहुत ज्यादा चर्चा में है क्योंकि लॉन्च होने वाली है, यहाँ पे देखिए पब्लिश होने वाली है। इसका ये किसके ऊपर बनी है, ये किसकी आत्मकथा है, तो ये आत्मकथा है सुरेश रैना की। देखिए आप जानते हैं कि सुरेश रैना भारत के बहुत ही फेमस यहाँ पे बल्लेबाज रह चुके हैं। देखिए साथियों है भी, कोई दिक्कत नहीं है। तो उनकी ये आत्मकथा है जिसका नाम है believe what life and cricket taught me. देखिए एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछेंगे कि जुलाई, जून जुलाई में इसे पब्लिश कर दिया जाएगा। अभी बहुत चर्चा में आ चुकी है ये किताब। देखिए हम जब बात करते हैं तो बहुत सारे देखिए दिग्गज हैं जिनकी किताबें हैं। देखिए भारत के अंदर सचिन तेंदुलकर की किताब है प्लेइंग इट माय वे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जानते हैं कि पहले भारतीय है जिन्होंने देखिए दो सौ रन मारे थे one day national international matches के अंदर। ग्वालियर के रूप सिंह स्टेडियम में इन्होंने एक कारनामा किया था, आपको पता होना चाहिए। वहीं पे देखिए हम जब बात करते हैं युवराज सिंह के बारे में, देखिए इनका तो नाम ही क्या गजब का है मेरे साथियों। पहली बार टी ट्वेंटी के अंदर छह बॉल पर छह छक्के, आप जानते हैं इनके बारे में। फिर देखिए यहाँ पे वीवीएस लक्ष्मण है जिनकी एक ऑटोबायोग्राफी है जिसका नाम है 281 एंड बियॉन्ड। युवराज सिंह की देखिए जो ऑटोबायोग्राफी है ना साथी, उसका नाम है the test of my life. इन्होंने किस प्रकार से कैंसर को हरा के दोबारा से क्रिकेट में वापसी की थी, वो पूरी की पूरी जर्नी है आपको इस किताब में देखने को मिल जाएगी। वहीं पर देखिए हम जब बात करते हैं विराट कोहली के बारे में, देखिए तो ड्राइवन है a century is not enough, जिससे कई बार एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जा चुका है मेरे साथियों कि सेंचुरी इज नॉट इनफ यहाँ पे किसकी फेमस किताब मानी गई है, तो यहाँ पे सौरव गांगुली दादा की। चलिए अब देखिए हुआ क्या कि भारत के पूर्व बल्लेबाज थे जिनका नाम था वीरेंद्र सहवाग। ये वीरेंद्र नहीं है, वीरेंद्र है, ये भी हटका से कट गया है, ठीक है, चलो कोई दिक्कत नहीं, मैं बोल दूंगा कि वो सही से इमेजेस लाया करे। तो उन्होंने क्या किया है कि अपने अनुभव से जो नए जवान हैं या नए नौजवान हैं उन्हें क्रिकेट की प्रशिक्षण दिया जाएगा, ट्रेनिंग दी जाएगी। और इसके लिए उन्होंने क्या किया है, एक वेबसाइट को लॉन्च किया है जिसका नाम है क्रिक गुरु। तो यदि आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ लें तो यहाँ पे क्रिक गुरु जो देखिए क्रिक गुरु जो क्रू है ना, ये एक वेबसाइट है। एक्चुअली क्रिक गुरु यहाँ पे एप्लीकेशन है और क्रिक क्रू यहाँ पे देखिए क्या है, वेबसाइट है। मैं दोनों को शायद मर्ज कर गया गलती से, कोई दिक्कत नहीं। तो उन्होंने ये देखिए वेबसाइट को यहाँ पे स्टार्ट किया है जिसमें अपने एक्सपीरियंसेस के माध्यम से वो नए जो बल्लेबाज हैं या नए जो खिलाड़ी उन्हें ट्रेन करने वाले हैं और बहुत सारे खिलाड़ी इसमें देखिए कहीं ना कहीं पार्टनरशिप भी करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया गया यहाँ पे। अभी हाल ही में देखिए किस आईआईटी ने पहला यहाँ पे इलेक्ट्रिक फ्री जो सी पैप है जिसे बोलते हैं continuous positive air pressure device जिसका नाम है जीवन वायु, इसे डेवलप किया है। और देखिए ये आईआईटी आजकल बहुत ज्यादा चर्चा में, बहुत ज्यादा डिस्कवरीज कर रहा है। इसका सही नाम है देखिए आईआईटी रोपड़। यस, तो आईआईटी रोपड़ के अंदर देखिए यहाँ पे करते हैं कि पहला सीपैप डिवाइस बनाया है जिसका नाम है जीवन वायु, जीवन वायु। और ये जो डिवाइस है ना, ये इलेक्ट्रिक फ्री यहाँ पे लगातार सप्लाई करेगा यहाँ पे देखिए ऑक्सीजन की। और सबसे अच्छी बात यह है कि देखिए कॉम्पिटेबल है किसमें, ऑक्सीजन के सिलेंडर्स में भी और ऑक्सीजन पाइपलाइंस में भी, जो कहाँ चलती है हॉस्पिटल्स में। कई बार होता यह था कि अगर ऑक्सीजन की पाइपलाइंस है गलती से गलती से अगर मान के चलिए कि यहाँ पे कोई फॉल्ट हो जाए, लाइट चली जाए, देखिए बैकअप तो होते हैं लेकिन जानते हैं कि इलेक्ट्रिक चीजें कई बार फॉल्ट हो सकता है। तो यदि कभी फॉल्ट हो जाए तो फॉल्ट होने के बावजूद भी यहाँ पे इलेक्ट्रिक के जो सब, देखिए ऑक्सीजन की जो सप्लाई है वो बाधित नहीं होगी, ये लगातार कंटिन्यूअस प्रेशर से ऑक्सीजन को सप्लाई करता रहेगा। और ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। कई बार क्या होता है कि मान के चले कोई कोई पेशेंट है जिसे किसी इमरजेंसी में एक जगह से दूसरी जगह पे भेजा जा रहा है, तो लेकिन यदि मान के चलिए कि यहाँ पे किसी प्रकार से इलेक्ट्रिफिकेशन ना मिले या इलेक्ट्रिक सप्लाई यहाँ पे खत्म हो जाए तो ऑक्सीजन सप्लाई तो मिल नहीं पाएगी। तो ऐसी कंडीशन में ये जो जीवन वायु जो ये जो डिवाइस है ना बहुत ज्यादा काम करने वाला है, सीपैप पे काम करता है, वो है continuous positive air pressure, airway pressure. Doctor Khushboo Rakha के द्वारा देखिए जो असिस्टेंट प्रोफेसर है उनके द्वारा इसे डेवलप किया गया है। अभी आईआईटी रोपड़ की जब मैं बात करता हूं, देखिए हुआ क्या है, इन्होंने क्या किया, देखिए एक एमबी टेक डिवाइस को देखिए बनाया है जो यहाँ पे इंडिजिनस टेम्परेचर डाटा लॉगर है। और साथ ही साथ में देखिए उन्होंने क्या किया है, आईआईटी रोपड़ ने मोनाश जो यूनिवर्सिटी पड़ती है ऑस्ट्रेलिया में, उनके साथ मिलके एक फेस डिटेक्टिंग एप्लीकेशन बनाया है जिसका नाम है फेक बस्टर। साथ ही साथ देखिए हम जब बात करते हैं तो आईआईटी रोपड़ ने अभी हुआ कहते हैं कि कोविड नाइनटीन की सेकेंड पेंडेमिक की इस वेव में यहाँ पे ना बहुत सारे लोग के देहांत हुआ था, तो शमशान में दिखा कि किस प्रकार से यहाँ पे लाइन लगी थी। तो एक यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं तो जल्दी से शवदाह हो जाए, उसके लिए यहाँ पे क्रिमेशन कार्ड बनाया था, जो यहाँ पे बहुत ही कम मात्रा में लकड़ी का इस्तेमाल करते थे। और साथ ही साथ आईआईटी रोपड़ ने एक आई हब का क्रिएट किया है जिसका नाम है Awadh, the agriculture and water technology development hub, जिसे बोलते हैं अवध। ये सबकी सब चीजें की गई हैं आईआईटी रोपड़ के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए जो भारत की कोस्ट गार्ड है ये क्या करती है, यहाँ पे एक ऑपरेशन चलाती है मेरे साथियों जिसका नाम है ऑपरेशन ओलिविया। ये ऑलिव रिडल जो कछुए हैं उनको प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये जो कछुए हैं किस राज्य में पाए जाते हैं मेरे साथियों, तो ये मिलते हैं किस राज्य में, उड़ीसा राज्य के अंदर। देखिए तो उड़ीसा राज्य के अंदर जो देखिए बंगाल की खाड़ी वाला इलाका है, जो बे ऑफ बंगाल वाला कोस्टल इलाका है, तो वहां पे एक खासी प्रकार के कछुए पाए जाते हैं जिनका नाम है ऑलिव रिडल कछुए। देखिए विश्व भर के अंदर इन कछुओं को संरक्षित किया गया है और ये कछुए ऐसे कछुए हैं जिन्हें देखिए आईयूसीएन के द्वारा कंजर्व लिस्ट में शामिल किया जा चुका है। हम देखिए जब बात करते हैं ऑलिव रिडल कछुए के बारे में, तो यहाँ पे देखिए नदी मिलती है मेरे साथियों जिसका नाम है देवी नदी। वैसे तो देखो सभी सभी नदी में पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे खासकर एक नदी मिलती है जिसका नाम है देवी नदी, और देवी नदी में ये जो कछुए हैं सबसे ज्यादा मात्रा में पाए जाते हैं। देखिए हुआ क्या कि 1980s के आसपास में, 1980s में यहाँ पे कोस्ट गार्ड के द्वारा इन्हें संरक्षित करने के लिए और इनके प्रजनन क्षेत्र को सुरक्षित करने के लिए यहाँ पे एक ऑपरेशन चलाया गया है जिसका नाम है ऑपरेशन ओलिविया। और देखिए 1980s के आसपास ही शुरू किया गया था। यहाँ पे देखिए प्रोटेक्ट करते हैं ऑलिव रिडल्स कछुओं को और कहते हैं कि नवंबर से दिसंबर के महीने में प्रजनन के लिए समुद्र के आसपास के क्षेत्र में जमा हो जाते हैं, ताकि इस क्षेत्र में कोई ना जाए, ताकि इस क्षेत्र में किसी प्रकार से कुछ दिक्कत ना आए। इसके लिए कोस्ट गार्ड के द्वारा पूरी प्रहरीदारी है जो की जाती है और ये बहुत बड़ा काम किया जा रहा है क्योंकि ये कछुए देखिए बहुत ज्यादा रेयर है और इकोलॉजिकल बैलेंस को बनाने के लिए, प्रकृति के अंदर संतुलन की व्यवस्था को बनाने के लिए हमें इनको संरक्षित करना ही पड़ेगा, ये सत्य बात है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हम बात करते हैं यहाँ पे जर्दालू आम के बारे में। तो अभी हुआ क्या है कि भारत का वो कौन सा राज्य है जिसने पहला कंसाइनमेंट ऑफ जीआई सर्टिफिकेट, जो सर्टिफाइड कह सक, कह सकते हैं, जो जर्दालू आम है ना उसे एक्सपोर्ट किया है यूनाइटेड किंगडम्स को। तो वो है देखिए कौन सा राज्य पे, बिहार। देखिए जर्दालू आम की जब मैं बात करता हूं मेरे साथियों, तो भागलपुर जिले में इनका देखिए खपत और इनकी जो देखिए उत्पादन बहुत ज्यादा हो रही है और इन्हें देखिए 2018 में जीआई सर्टिफिकेशन दिया गया था। आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाए, अच्छा भारत में सबसे पहले जीआई सर्टिफिकेट किसे मिला था, तो आंसर है चाय को। किस चाय को? आप मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा कि भारत में सबसे पहले जीआई टैग किसे दिया गया। अच्छा एक आंसर मुझे और दीजिएगा कि भारत में वो कौन सा राज्य है जहां पे सबसे ज्यादा जीआई टैग आ चुके हैं, किस राज्य के अंदर जीआई टैग की संख्या सबसे ज्यादा है, उत्पादन की बात की जा रही है। तो देखिए हम जब बात करते हैं मेरे साथियों यहाँ पे जर्दालू आम के बारे में, तो भागलपुर जिले से जो बिहार में पड़ता है वहां से यूके को जो पहला कंसाइनमेंट भेज दिया गया है और अपीडा के द्वारा इसे एक्सपोर्ट किया जाएगा। अपीडा क्या है मैं बताने वाला हूं, डोंट वरी। देखिए जर्दालू आम की बात करते हैं तो देखिए ये भागलपुर भागलपुर बिहार से आते हैं और इन्हें जीआई टैग मिल चुका है, जैसे मैं बता चुका हूं। देखिए आम, भारत में आम हो या खास हो, सभी लोगों के लिए आम बहुत इंपॉर्टेंट है। और देखिए आम को आप खा के कहने के आत्मा को तृप्ति पाते हैं मेरे साथियों। देखिए हम जब बात करेंगे ना इतिहास को लेके, तो इतिहास में एक वृक्ष हुआ करता था। ये इतिहास में बहुत सारी पुस्तकें हैं जिसमें एक वृक्ष की बात की जा रही है जिसे बोलते हैं कल्प वृक्ष। यस, तो कल्प वृक्ष का मतलब होता है इच्छाओं का पेड़। तो इतिहास में ऐसी बहुत सारी पुस्तकें हैं जिसमें देखिए मुगलों के द्वारा, जिसमें ईरानियों के द्वारा, अफगानियों के द्वारा ये बात की गई है कि ये जो आम का पेड़ है ना, ये कल्प वृक्ष के समान है। मतलब इस फल को खाकर आपके सारे के सारे इच्छाएं हैं जो यहाँ पे स्वर्ग को प्राप्त कर जाती हैं, ऐसी बात यहाँ पे की गई है। ये ऐसा रियलिटी में नहीं है, ये मन, ये देखिए मन के द्वारा मैं बात नहीं कर रहा, ये मैं आपको वो बता रहा हूँ जो इतिहास में आपको देखने को, सुनने को, पढ़ने को, जानने को, सीखने को मिलेगा। ये बहुत सारे इतिहास के अंदर इनकी जो कंपैरिजन है ना वो कल्प वृक्ष की गई है। ये सारी बात आपको हमने डिटेल से बता दी है। अब देखिए हम जब बात करते हैं जर्दालू आम के बारे में तो इसे एक्सपोर्ट किया जा रहा है देखिए अपीडा के द्वारा। अपीडा क्या है देखिए, agriculture and process food production export development authority है अपीडा, जो 13 फरवरी 1986 को बनी थी, न्यू दिल्ली में हेडक्वार्टर पड़ता है। और डॉक्टर एम अंगामुथु इसके देखिए यहाँ पे कौन है, चेयरपर्सन है या चेयरमैन कर दीजिए। इसका मेन है क्या कि ये एक्सपोर्ट के जो प्रोडक्शन प्रमोशन होते हैं ना एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के, उनको बढ़ावा देगा और ministry of commerce and industries के अधीन काम करती है। अब एग्जामिनेशन में आपसे जो क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो ये है कि सर भारत के अंदर आम तो हमारा राष्ट्रीय फल है। अच्छा राष्ट्रीय फल है क्या? आप मुझे कमेंट में जरूर बताना, अगर है तो कब बना ये बता सकते हैं मुझे आप। चलिए तो देखिए नेशनल यहाँ पे मैंगो डे कब मनाते हैं तो वो मनाते हैं देखिए 22 जुलाई को, ये आने वाला है, टेंशन ना लो। देखिए बिहार की बात करते हैं तो 26 जनवरी 1950 है, कोई दिक्कत नहीं है। फागू चौहान है, देखिए वैसे 26 जनवरी नहीं है, अलग है, लेकिन मैं आ, चलो अभी कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क से बता देता हूँ, ठीक है। नीतीश कुमार जी देखिए मुख्यमंत्री है, पटना है, 16 सीट यहाँ पे राज्यसभा में है, 40 सीट यहाँ देखिए यहाँ पे लोकसभा में यहाँ पे बात की जा रही है बिहार के बारे में। चलिए अभी कौन सी यूनियन टेरिटरी है जिसने अपने आप को यहाँ पे खुले में शौच मुक्त यहाँ पे घोषित कर दिया है और ऐसा घोषित घोषणा कर दिया यहाँ पे किस यूनियन टेरिटरी ने, तो वो है देखिए यहाँ पे कौन सा, लद्दाख। यस, तो लद्दाख देखिए यहाँ पे पहले फेज के अंदर यहाँ पे जो है स्वच्छ भारत मिशन का, तो लद्दाख ने डिक्लेयर कर दिया है अपने आप को यहाँ पे open defecation free union territory. देखिए लद्दाख की बात करते हैं तो वहां पे खुले में जो शौच है उसे पूर्ण रूप से फ्री कर दिया गया है, मतलब हर घर के अंदर टॉयलेट की व्यवस्था बना दी गई है लद्दाख के अंदर। अब कोई भी व्यक्ति किसी भी कारण से यहाँ पे खुले में शौच करने नहीं जाएगा।
समस्या है। जिस देश में लोगों को ये बताया जाए कि कहाँ पे शौच करो तो वहां पे विकास तो थोड़ा लेट हो सकता है, सिंपल सी बात है। खैर इसमें मैं कोई बात नहीं कहूंगा, हम जागरूक बने इन सबको लेके। अब देखिए हुआ क्या है कि यूनियन टेरिटरी की जब बात करते हैं तो ये 31 अक्टूबर 2019 को देखिए यूनियन टेरिटरी बना है। लेह और कारगिल देखिए यहाँ पे दो जिले हैं बेसिकली बता दो, और राधा कृष्ण माथुर देखिए पे पहले यहाँ पे लेफ्टिनेंट गवर्नर है, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है बहुत सारे मायने। देखिए अभी लद्दाख के अंदर ना इग्नाइटेड माइंड से कार्यक्रम चला था यहाँ पे इंडियन आर्मी के द्वारा, ये बात पता होनी चाहिए। देखिए अब हम देखिए बात करते हैं स्वच्छ भारत मिशन के बारे में। तो 2 अक्टूबर 2014 को राजघाट से शुरू किया गया था, नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री थे। पहला फेज था स्वच्छ भारत अभियान का या स्वच्छ भारत मिशन का जो 2019 तक था मेरे साथियों। सेकंड मिशन देखिए यहाँ पे इंप्लीमेंट किया जाएगा पे 2020, 2021 और 2024-25 तक। और देखिए हम जब बात करते हैं ये रूरल और अर्बन एरियाज दोनों में इंप्लीमेंट किया जा रहा है। चलिए यहाँ पे भाई आईसीसी के द्वारा देखिए यहाँ पे कौन से भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्हें आईसीसी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया और वो ऐसा करने वो ऐसा वो देखिए वो कौन से खिलाड़ी बने हैं जो सातवें खिलाड़ी बन चुके हैं ऐसा। तो इसमें जो सही आंसर है वो देखिए वीनू माकन जी। देखिए हम जब बात करते हैं वीनू माकन के बारे में तो वीनू माकन देखिए भारत के बहुत ही फेमस खिलाड़ी रहे हैं, खासकर टेस्ट क्रिकेट में बहुत ही फेमस खिलाड़ी रहे हैं और ये पहले इंडियन थे जिन्होंने 1000 टेस्ट रन को स्कोर किया था और 100 विकेट को भी साथ में स्कोर किया था, देखिए लिया था उन्होंने। हम देखिए जब बात करते हैं ये दुनिया के और भारत में अभी तक के बेस्ट ऑलराउंडर्स में से एक है और उन्हीं के देखिए इसी योगदान को ध्यान में रखते हुए इनका जो नाम है वो आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। अभी तक सात खिलाड़ी हैं जो शामिल हो चुके हैं, जिसमें देखिए बिशन बेदी है, सुनील गावस्कर है, कपिल देव है, राहुल द्रविड़ है, अनिल कुंबले, सचिन तेंदुलकर और यहाँ पे देखिए वीनू माकन जो सातवें इंडियन बने हैं। आईसीसी की जब बात करते हैं तो उसका मुख्यालय कहाँ पड़ता है? दुबई में पड़ता है, याद कर लीजिएगा। मनु सहाय वर्तमान में सीईओ है और ग्रेग बार्कले देखिए यहाँ पे आईसीसी के चेयरपर्सन है। चलिए अभी हाल ही में देखिए वो कौन सा राज्य है जहां पे राजा पर्वा उत्सव मनाया गया है, तो ये मनाया गया देखिए किस राज्य के अंदर, देखिए उड़ीसा राज्य के अंदर। देखिए जो मातृभूमि को समर्पित यहाँ पे दिवस है मनाया जा रहा है। और देखिए बेसिकली हम जब बात करते हैं तो भूदेवी, भूदेवी के नाम पर इसको मनाया जाता है। देखिए अब क्योंकि हम देवी की बात करें तो ये देवी का जो शब्द है सारी की सारी महिलाओं से समर्पित है, तो फर्टिलिटी ये देखिए एक त्योहार है जो मनाते हैं इस राज्य के अंदर। अगर बात की जाएगी यहाँ पे देखिए उड़ीसा के अंदर, तो बेसिकली राजा प्रभा फेस्टिवल है जिससे देखिए मुथन संक्रांति भी कहते, कहते हैं। हम देखिए जब बात करेंगे तो मां अर्थ यानी कि देखिए पृथ्वी मां को समर्पित ये जो त्योहार है मनाया जा रहा है, जिसमें कहा जा रहा है कि पृथ्वी मां देखिए आने वाले मानसून के अंदर जो खेतीबाड़ी होने वाली है उसके लिए स्वयं को तैयार कर रही है और इससे हमारे आसपास के क्षेत्र में अन्न की बहुत ज्यादा मात्रा है जो मिलने वाली है, ये आ, बात है। तो बेसिकली देखिए यहाँ पे एग्रीकल्चर वर्शिप होती है भूदेवी की जो मनाई जा रही है, यहाँ पे बात की जा रही है। और साथ ही साथ देखिए इस समय बहुत सारे देखिए फेस्टिवल्स के साथ साथ बहुत सारी परियोजना है जो उड़ीसा राज्य सरकार के द्वारा पे लॉन्च की जाती है।
अभी उड़ीसा में ने हुआ क्या, उड़ीसा में देखिए रोपेक्स जेटी को शुरू किया गया। एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो रोपेक्स जेटी है वो शुरू की गई है किस राज्य के अंदर, यहाँ पे उड़ीसा राज्य के अंदर, ये बात मैंने बता दी। देखिए तो 1 अप्रैल 1936 को देखिए उड़ीसा की स्थापना हुई थी, जिसे उत्कल दिवस कहते हैं। भुवनेश्वर कैपिटल है, देखिए 30 यहाँ पे जिले हैं, गणेशी लाल देखिए गवर्नर है, नवीन पटनायक मुख्यमंत्री है, लोकसभा में 21 सीटें हैं और राज्यसभा में यहाँ पे 10 सीटें हैं, जो आपको पता होनी चाहिए। चलिए यहाँ पे 31वीं जो फॉर्मल मीटिंग है, औपचारिक बैठक है, देखिए यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ नाटो की, वो कहाँ पे हुई है, जिसे नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन भी कहते हैं, वो कहाँ पर आयोजित की गई बच्चे, तो वो की गई देखिए यहाँ पे ब्रुसेल्स में। देखिए बेल्जियम की यहाँ पे कैपिटल है ब्रुसेल्स, जहां पे इसका हेडक्वार्टर भी पड़ता है। देखिए हम जब बात करते हैं नाटो के बारे में, तो उत्तरी अटलांटिक का ये ऑर्गेनाइजेशन है जो बेसिकली बना गया था रशिया से बचने के लिए। आपको बता दूं देखिए साथियों, आप कह सकते हैं देखिए शीतकालीन युद्ध कह दीजिए, रशिया मत कीजिए, शीतकालीन युद्ध कह दीजिए। तो अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज का ये देखिए पूरा का पूरा एक सहयोग, एक पूरा का देखिए एक पूरा का पूरा ऑर्गेनाइजेशन है नाटो, जो बेसिकली कहां पे देखिए मेरे साथियों ये पड़ता है यहाँ पे ब्रसेल्स में, ये आपको बात पता होनी चाहिए। और इसी की औपचारिक मीटिंग भी हुई थी जिसमें जो बाइडन भी शामिल किए गए थे। बारह देखिए चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को इसे स्थापित किया गया था। जब नाटो की स्थापना हुई थी ना, तब इसमें स्टार्टिंग में बारह मेंबर्स थे, लेकिन वर्तमान के अंदर मेंबर्स की संख्या बढ़ चुकी है और अब यहाँ पे तीस हो चुकी है। आपको ये बात पता होनी चाहिए। देखिए ब्रुसेल्स बेल्जियम इसका हेडक्वार्टर पड़ता है और यहाँ पे सेक्रेटरी जनरल है जेंस, देखिए जो स्टॉल्टेनबर्ग है वो यहाँ पे इसकी सेक्रेटरी जनरल है। अच्छा, बेल्जियम की जब बात करेंगे, एक क्वेश्चन बहुत ही प्यारा बन सकता है, सुनो। बेल्जियम को ना यूरोप का अखाड़ा कहा जाता है। अगर आपसे एग्जामिनेशन में कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि को कौन सा देश है यूरोप का जिसे यूरोप का अखाड़ा कहते हैं, तो आंसर यहाँ पे क्या है, बेल्जियम है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पे, ये देखिए अभी निर्मल मिल्खा सिंह, अभी जिनका भी हाल ही में निधन हो गया है, वो किस खेल से संबंधित थी, तो उनका सही आंसर देखिए यहाँ पे क्या है, वॉलीबॉल। वैसे बता दूं मेरे साथ, देखिए हम जब बात करते हैं निर्मल मिल्खा सिंह के बारे में, ये भारत की बहुत ही फेमस यहाँ पे धावक एथलीट यहाँ पे मिल्खा सिंह की धर्मपत्नी है, जिनका भी कोविड नाइन्टीन का देहांत हो गया है, आप यहाँ पे देख पाएंगे। और ये बॉलीवुड की बहुत ही फेमस यहाँ पे लेजेंड मानी गई है। देखिए हम जब बात करते हैं यहाँ पे निर्मल मिल्खा सिंह के बारे में, ये फॉर्मर डायरेक्टर थी sports for women in the Punjab, ये भी आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। चलिए तो ये साथी ये था सारा का सारा आज का सेशन, मैंने आपको सारी की सारी बातें डिटेल से बता दी हैं। चलिए अब आते हैं हमारे वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पर, वो ये है कि Unacademy पर देखिए आपके लिए बहुत कुछ नया है। आप अपने प्रिपरेशन को बहुत ज्यादा बूस्टअप कर सकते हैं Unacademy के साथ में मेरे साथियों। Unacademy पर टॉप और बेस्ट एजुकेटर्स के जो बैचेस है वो मिलने वाले हैं। यदि आप यहाँ पे एसएससी एस्पायरेंट है ना, तो आपको देखिए संकल्प और सफलता बैचेस यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि कल से, आज और कल से जो प्राइसेस है वो यहाँ पे हाई हाइक होने वाली है, बढ़ने वाली है। तो आपके लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है कि आप देखिए प्राइसेस का जो देखिए हाइक है वो डेफिनेटली होगा। तो अभी सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, आपको बहुत फायदा मिलने वाला है। और बहुत सारे स्टूडेंट्स की इंक्वायरी थी यहाँ पे मेरे साथियों देखिए हम जब बात करते हैं तो देखिए यहाँ पे 12 मंथ और यहाँ पे देखिए जब बात करते हैं छह मंथ तीन मंथ, इन सबकी जो प्राइसेस है वो यहाँ पे हाइक हो जाएंगी। कितनी होती है पता नहीं, लेकिन जो ऑफर है ना वो यहाँ पे डेड हो जाएगा आज ही के दिन, ठीक है। आ, एक बात और है, बहुत सारे स्टूडेंट्स की क्वेरी थी सर कि हमें ना एसएससी, बैंक, रेलवे और आरबीआई की प्रिपरेशन करनी पड़ती है। कोई दिक्कत नहीं, Unacademy है ना आप लोगों के लिए, आप यही सारी की सारी प्रिपरेशन कर सकते हैं विद अ सिंगल फीस, जिसमें आपको पे करना है सिर्फ चौदह हजार तीन सौ पंचानवे by using my code H T sir ten. तो यूज कीजिए मेरा code H T sir ten and save money, the prices will fall on for you. चलिए इस संडे देखिए होने वाला है बहुत ही शानदार स्कॉलरशिप टेस्ट, जिसमें आप पार्टिसिपेट कीजिएगा। अनलॉक कोड पूछेंगे, मेरा कोड लगा दीजिए एच टी सर टेन। लेकिन इस संडे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, वाईफाई स्टडीज पर सुबह आठ बजे से रात के आठ बजे तक बारह घंटे लगातार नॉन स्टॉप मैं एनिमेशन के थ्रू आपको सारे की सारी बायोलॉजी पढ़ाने वाला हूं। तो बहुत ही बढ़िया यहाँ पे महातांडव होने वाला है बायोलॉजी का, उस क्लास को जरूर देखिएगा मेरे साथियों। इवेंट बन चुका है वाईफाई स्टडीज पे, जरूर आएगा। देखिए हम जब बात करते हैं टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, जिसका नाम है Harish Tiwari Sir Unacademy. यहाँ पे आपको सारी की सारी PDF मिलने वाली है। तो all set, let's crack it. और मैं इसी बात से देखिए अपनी क्लास को करता हूं खत्म। तो साथ ही घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, पढ़ते रहिए और हम कल मिलेंगे बहुत ही शानदार current affairs के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।